What was Jack's father first name, यानी जैक के फादर जी का नाम क्या था? तो दोस्तों उनके फादर जी का नाम था Ernest. Option C is correct. Next MCQ दोस्तों ये है कि what food does Cecily serve to Gwendolen, यानी वेंडोलन को सिसिली कौन सा फूड देती है दोस्तों खाने के लिए? तो दोस्तों वो केक देती है। ऑप्शन सी, ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट है। नेक्स्ट जो MCQ है दोस्तों वो ये है कि what was the nickname of Wilde's famous lover, यानी Oscar Wilde जी जो हैं दोस्तों उनके जो जो लवर है, जो जिनके साथ इनका अफेयर था, उनका नाम क्या था, उनका निक नेम क्या था, ये पूछा जा रहा है। तो उनका निक नेम था दोस्तों Bosie. Option D is correct. Next, who left Jack in the hand bag when he was a baby, यानी जब जैक दोस्तों एक बेबी थे, एक छोटे बच्चे थे बिल्कुल, तब उनको हैंड बैग में किसने छोड़ दिया था? तो दोस्तों मिस प्रिज्म ने छोड़ा था। ऑप्शन यहाँ पर ए सही है। Next, who is Jack's brother, यानी जैक के ब्रदर का नाम क्या है? तो एल्जर नैन, एल्जर नान दोस्तों उनके ब्रदर का नेम है। ऑप्शन बी इज करेक्ट है। नेक्स्ट MCQ दोस्तों ये है कि when does Lady Bracknell start liking Cecily, यानी जो सिसली है उसको जो लेडी ब्रैकनेल है, ब्रेकनेल, वो कब लाइक करना यानी पसंद करना स्टार्ट कर देती हैं। दोस्तों वो उन्हें पसंद करना तब लाइक करती है जब उन्हें पता चलता है कि सिसली जो है बहुत ही रिच है, सिसली इज़ रिच. तो ऑप्शन सी यहाँ पर सही है, when she learns Cecily is rich, जब उनको पता चलता है ब्रेकनेल को कि सिसली बहुत ही रिच है यानी बहुत ही अमीर है। नेक्स्ट जो MCQ है दोस्तों वो ये है कि what railway line was Jack found as a baby, यानी कौन से रेलवे लाइन में जैक एज अ बेबी मिले थे? तो ब्राइटन, ब्राइटन दोस्तों इसका बी सेकंड ऑप्शन सही है। नेक्स्ट जो MCQ है दोस्तों वो ये है कि whom does Jack ask to marry him, यानी जैक किससे कहता है कि उससे शादी कर ले वो? तो दोस्तों वेंडलन से वो कहता है। तो ऑप्शन यहाँ पर ए सही है।
Next, whom does Algernon ask to marry him, यानी एल्जनर, एल्जनान जो है दोस्तों वो किससे कहता है कि उससे मैरी वो कर ले, तो दोस्तों वो सिसली से कहता है कि वो उनसे मैरी कर ले यानी शादी कर ले। तो Cecily option C is correct. Next जो MCQ है दोस्तों वो ये है कि Algernon is playing dash in the beginning of the play, यानी ये जो प्ले है इस प्ले के बिगनिंग में, स्टार्टिंग में जो एल्जनान है वो क्या बजा रहा होता है, तो दोस्तों वो पियानो बजा रहा होता है। यहाँ पर ऑप्शन बी यहाँ सही है। नेक्स्ट MCQ है दोस्तों कि why does Lane think it is not polite to listen Algernon's piano playing, यानी जो लेन है एल्जनान का, अ, सर्वेंट, वो ऐसा क्यों सोचता है दोस्तों कि उसे जो एल्जनान का जो एल्जनान जो पियानो बजा रहा है उसे नहीं सुनना चाहिए, वो ऐसा क्यों सोचता है? वो ऐसा दोस्तों इसलिए सुनता है because Algernon plays so badly, क्योंकि जो, अ, एल्जनान जो है दोस्तों वो पियानो बहुत ही अच्छा नहीं बजा पाते हैं। नेक्स्ट जो MCQ है दोस्तों वो ये है कि where, where is Jack's house in the country, यानी जैक का हाउस कहाँ पर है कंट्री में, तो दोस्तों हर्टफोर्डशायर में है, Hertfordshire, option D is correct. Next MCQ है कि where does Algernon take Lady Black Bracknell in order to give Jack opportunity to propose to Gwendolen, यानी जो एल्जनान है दोस्तों वो लेडी जो ब्रेकनेल है उनको कहाँ ले जाता है जब वो जैक को एक अपॉर्चुनिटी देना चाहता है कि जैक वेंडोलिन को प्रपोज कर दे, यानी जैक को एक अवसर मिल सके वेंडोलिन को प्रपोज करने का, तो उसके लिए जो एल्जनान है वो लेडी ब्रेकनेल को कहाँ ले जाता है, तो दोस्तों वो म्यूज़िक रूम में ले जाता है, तो the music room option B यहाँ पर सही है। And who is the play's protagonist, यानी इस प्ले का हीरो कौन है दोस्तों, प्रोटैगनिस्ट कौन है, तो जैक है, ऑप्शन सी यहाँ पर सही है। Next, how many acts is the, theimportanceofbeingearnest, यानी ये जो प्ले है theimportanceofbeingearnest, इसमें ये कितना प्ले का एक्ट है, तो दोस्तों ये आपका 3 एक्ट प्ले है, तो ऑप्शन सी यहाँ पर सही है, 3। तो दोस्तों ये कुछ थे MCQ इस प्ले से। I hope दोस्तों मैं अच्छे से सभी चीज़ें समझा पाया हूँ। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिएगा।